आप देख रहे हैं police की आवाज न्यूज, क्राइम का खुलासा।
सरपंच की मनमानी, 119 अवैध पेड़ों की कटाई की लिखित शिकायत ग्रामीणों ने की प्रशासन से। बेमेतरा जिला मुख्यालय के महज 8 किलोमीटर दूर स्थित ग्राम पंचायत लोलेसरा का मामला है, जहां पर नए सरपंच की मनमानी लिखित शिकायत करने पहुंचे ग्रामीणों ने प्रशासन से पूर्व सरपंच श्रीमती केवराबाई वर्मा द्वारा मनरेगा के तहत दो डबरी निर्माण स्वीकृति कराई थी, जिनके तहत नए सरपंच ने 22 फरवरी 2020 को पदभार ग्रहण करने के पहले ही बगैर ग्राम पंचायत में सूचना दिए 119 अवैध रूप से हरे पेड़ों की कटाई कर नीलाम कर दिया है तथा नीलामी किए गए पेड़ों का हिसाब किताब भी नहीं दिया जा रहा है। इस तरह से शासकीय भूमि में लगे हुए 119 हरे पौधों की कटाई व ग्राम पंचायत में बगैर सूचना दिए जाने की शिकायत करते हुए न्याय की गुहार लगाने जिला प्रशासन से की गई है। ग्राम पंचायत लोलेसरा के नए सरपंच की मनमानी की हद तब पार हो गई जब सरपंच अपने पद पर भार लेने के पहले व चुनाव जीतने के बाद से ही अपनी मनमानी करते हुए 119 हरे पौधों की कटाई कर दी, जिसकी सूचना ग्राम पंचायत के सदस्यों को भी नहीं दिया। मनरेगा के तहत दो डबरी निर्माण कार्य के चलते 119 अवैध हरे पेड़ों की कटाई में ग्राम पंचायत लोलेसरा के नए सरपंच द्वारा मनमानी करने की लिखित शिकायत बेमेतरा अनुविभागीय अधिकारी को दिया गया है। इस पर किसी भी प्रकार की कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होने की वजह से ग्रामीणों में काफी आक्रोश का माहौल देखने को मिला है। बहरहाल देखने वाली बात है कि ग्रामीणों की शिकायत पर उच्च अधिकारी द्वारा क्या कानूनी कार्रवाई करते हैं या फिर मामला दबकर रह जाता है, यह समय की गर्त में है।
बताएंगे भैया।
ध्रुव कुमार वर्मा, ग्राम लोलेसरा।
जी बताएंगे, ग्राम पंचायत की क्या समस्याएं हैं?
ग्राम पंचायत में जो डबरी निर्माण का स्वीकृति आया था, उसी के दौरान यहाँ पर लगभग दोनों डबरी निर्माण के लिए 119 पेड़ झाड़ काट दिए गए, जो गांव में बुनियादी करवाने के बुनियादी करवा कर और बिक्री किया गया है।
जी। जी। जी।
और लीलाम लीलाम करने के बाद वहाँ जैसे कि बात है कि बोलने पर कि पूर्व सरपंच श्रीमती केवरा वर्मा द्वारा दिए गए पदभार बाईस दो दो हज़ार बीस में दिया गया था।
हम्म। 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 जी।
उसके अलावा ये पूर्व उसके पूर्व प्रभार देने के पूर्व लगभग 10 या 12 तारीख के नीलाम कर कर झाड़ को बेच दिया गया है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
अब उसका राशि कहाँ गया है इसका भी जानकारी नहीं है।
कितना पौधा ऐसा कटिंग किया गया है?
यहाँ टोटल 119 पेड़ झाड़ कटा गया है।
इनका शिकायत उकायत हुआ था पहले से?
शिकायत अभी हुआ है एसडीएम कोर्ट में है,
तो अभी तक उसमें निराकरण कुछ?
उसमें कुछ निराकरण नहीं हुआ है।
अच्छा, आप लोग क्या चाहते हैं?
हमको न्याय चाहिए।
जी।
राजेंद्र कुमार वर्मा।
किस तरीके की समस्या है ग्राम पंचायत में?
यहाँ सर मनमानी जो सरपंच बती है उनका मनमानी चल रहा है।
जी। जी।
जैसे यहाँ डबरी निर्माण के कार्य के लिए स्वीकृत हुआ डबरी निर्माण और एक तालाब निर्माण, तो उसके लिए जो उसमें पेड़ था परिया में, मैदान में पेड़ था, उसको शपथ लेने के पहले चुनाव जीतने के बाद वो पूरा कटवा दिया।
जी। जी। जी जी। हाँ। हम्म। जी। अच्छा।
यानी पंचों को को, कोई किसी से कोई मतलब नहीं है, वो अपना मनमानी कर रहा है बस।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। तो इसमें शिका शिकवा शिकायत किया गया था पहले?
हाँ, हम लोग गांव गांव वालों द्वारा किया गया था शिकायत शिकायत,
तो उसमें अब तक कोई कार्रवाई?
अभी कार्रवाई नहीं हुआ है।
अच्छा, क्या चाहते हैं आप लोग?
हम लोग कार्रवाई चाहते हैं कि इनका जो उचित कार्रवाई है वो होना चाहिए।
ठीक।
मतलब हर काम यहाँ पंचायत में नियमता होना चाहिए, ये हम चाहते हैं। डबरी निर्माण हो रहा है ठीक है, पेड़ कटेगा वो भी ठीक है, लेकिन कम से कम पंचायत में चर्चा हो, गांव वालों को पता हो, ये हम चाहते हैं।